नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Rupal ki RASOI में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ भिंडी की सब्जी, जिसे हमने एकदम नए तरीके से तैयार करा है। तो चलिए बनाते हैं इस राजस्थानी स्वाद वाली यमी सी भिंडी की सब्जी की रेसिपी को आपके साथ। तो इसे तैयार करने के लिए हमने भिंडी ली है, अच्छे से हमने इसे धो लिया है, सुखा लिया है। अब हम इसे मनचाहे आकार में कट कर लेंगे। तो मैंने कुछ इस तरह से इसे बारीक बारीक कट करके रखा है। इसे रख देते हैं हम साइड में। यहाँ सब्जी तैयार करने के लिए मैंने कढ़ाई गर्म होने रखी है और उसमें डाला है हमने सरसों का तेल। तो सरसों के तेल में इस सब्जी का स्वाद और भी बढ़ जाता है। तेल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है। आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे कलौंजी सीड्स और इसी के साथ डालेंगे हम इसमें आधा चम्मच अजवाइन। तो आप भिंडी की सब्जी में अजवाइन ज़रूर डालिए, क्योंकि भिंडी थोड़ी पचने में भारी होती है। आधा ही चम्मच हम इसमें डालेंगे सौंफ का पाउडर और सारे मसालों की अच्छी सी खुशबू आने देंगे हम। अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें डालेंगे हम दो चुटकी हींग। और यहाँ हमारे जितने भी मसाले थे अच्छे से चटक चुके हैं और इसमें खुशबू भी आने लगी है। अब हम इसमें डालेंगे अपनी कट करी हुई भिंडी को। तो दोस्तों, इसके पहले भी मैं भिंडी की सब्जी बहुत से तरीके से अपने चैनल पर आपके लिए शेयर कर चुकी हूँ। आप मेरे चैनल पर उसे इजीली रिसर्च करके देख सकते हैं। अब तेल के साथ हम भिंडी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ़िलहाल अभी हम इसमें कोई भी मसाला नहीं डालेंगे। अगर हम इसमें अभी नमक भी डालते हैं तो भिंडी में हमारे चिपचिपापन आ जाता है। सारी भिंडी को हमने तेल से अच्छे से कोट कर दिया है, ये देखिए। और इसे मीडियम फ्लेम पे हम पकने के लिए छोड़ देंगे। लीड हम नहीं लगाएँगे। चार से पाँच मिनट में भिंडी हमारी हल्की सी सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे अपने रेगुलर मसाले। स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डालेंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे हम इसमें आधा चम्मच के करीब।
और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तो मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लीजिए और इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और यहाँ हमारे सारे मसाले हमने अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। सारे मसाले भिंडी पे अच्छे से कोट हो चुके हैं। और अब हम इसमें डालेंगे राजस्थानी काचरे का पाउडर, जो इजीली मार्केट में आपको मिल जाता है, या आप इसे मिक्सी में घर पे पीस कर तैयार भी कर सकते हैं। हल्का सा ये खट्टा होता है और बहुत ही टेस्टी इससे हमारी ये सब्ज़ी तैयार हो जाती है। तो तीन चम्मच भरकर हमने अपने काचरी पाउडर का इस्तेमाल इस सब्ज़ी में करा है। आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। फ्लेम को हाई रखते हुए हम इस पाउडर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अगर आप एक ही तरह की सब्ज़ी खा खा कर बोर हो गए तो आप इस बार इस तरह से इसे ट्राई करिए, बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी हमारी तैयार होती है। और ये देखिए काचरा पाउडर भी अच्छे से मिक्स हो चुका है और हाई फ्लेम पे हमने इसे पकाया है। भिंडी हमारी ऑलरेडी पक चुकी थी। उसी के बाद हमने अपने सारे मसाले इसमें डाले थे। वो जो चम्मच में चिपका है उसे भी हम निकाल देते हैं। और इसे मिक्स कर लेते हैं। और दोस्तों, अगर आप न्यू हैं मेरे चैनल पर तो आप मेरे चैनल को ज्वाइन ज़रूर कीजिएगा। अब लीड लगाकर हम इसे एक मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे सारे मसालों का फ्लेवर्स भिंडी में अच्छे से आ जाएगा। चेक कर लेते हैं, फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। और ये देखिए दोस्तों, तैयार है हमारी सब्जी। ये रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हमने फ्लेम को ऑफ कर दिया है। अब हम इसे सर्विंग बाउल में सर्व कर लेते हैं। तैयार है हमारी यमी सी सब्जी। Thanks for watching.